Five, four, three, two, one. प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने आज पूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी की स्मृति में नई दिल्ली में आयोजित प्रार्थना सभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि हमारे हाथ में यह नहीं है कि हमारा जीवन कितना लंबा हो, लेकिन हम यह निर्धारित कर सकते हैं कि हमारा जीवन कैसा होगा। उन्होंने कहा कि अटल जी ने अपने जीवन में यह दिखाया कि जीवन कैसा होना चाहिए और इसका उद्देश्य क्या होना चाहिए। उन्होंने कहा कि अटल जी ने हर पल आम जन के लिए बिताया। युवा अवस्था से लेकर जब तक शरीर ने साथ दिया, वह देश के लिए जिए। उन्होंने कहा कि अटल जी देशवासियों के लिए, अपने सिद्धांतों के लिए और जनसाधारण की आकांक्षाओं के लिए जिए। प्रधानमंत्री ने कहा कि वाजपेयी जी ने अपना अधिकतर राजनीतिक जीवन उस समय बिताया जब मजबूत राजनीतिक विचारधारा का कोई विकल्प नहीं था। उन्होंने कहा कि अलगाव सहने के बावजूद वह अपने आदर्शों के प्रति संकल्पबद्ध रहे। वह लंबे समय तक विपक्ष में रहे, लेकिन उनके आदर्श अछूते रहे। श्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि वाजपेयी जी ने संसदीय परंपराओं का सम्मान किया और अवसर आने पर लोगों की भलाई के लिए अपने विजन को लागू किया। प्रधानमंत्री ने कहा कि उनमें प्रत्येक क्षण अटल का अनुभव किया जा सकता है। प्रधानमंत्री ने कहा कि 11 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को परमाणु परीक्षण करके उन्होंने विश्व को आश्चर्यचकित कर दिया। उन्होंने इन परीक्षणों की सफलता का श्रेय हमारे वैज्ञानिकों के कौशल को दिया। व्यापक वैश्विक प्रतिकूल प्रतिक्रिया के बावजूद अटल जी दबाव में नहीं झुके और विश्व को दिखाया कि भारत अटल है। प्रधानमंत्री ने कहा कि वाजपेयी जी के नेतृत्व में किसी तरह की कड़वाहट के बिना तीन नए राज्यों का गठन किया गया। प्रधानमंत्री ने कहा कि वाजपेयी जी ने यह दिखाया कि निर्णय लेने में कैसे सभी को साथ लेकर चला जा सकता है।
प्रधानमंत्री ने याद दिलाते हुए कहा कि जब अटल जी ने केंद्र में पहली बार सरकार बनाई तो कोई भी समर्थन देने को राजी नहीं था और सरकार तेरह दिनों में गिर गई, लेकिन अटल जी ने आशा नहीं खोई और लोगों की सेवा करने के प्रति संकल्पबद्ध रहे। उन्होंने गठबंधन की राजनीति की राह दिखाई। प्रधानमंत्री ने कहा कि वाजपेयी जी ने कश्मीर पर वैश्विक धारणा को बदल दिया। उन्होंने आतंकवाद के विषय को उठाया और इसे विश्व के केंद्र में ला खड़ा किया। प्रधानमंत्री ने कहा कि अटल जी हमारी प्रेरणा बने रहेंगे। वह सार्वजनिक जीवन और राजनीति से एक दशक से अधिक समय तक दूर रहे, लेकिन उनके निधन पर भावनाओं का सैलाब उमड़ा। यह उनकी महानता को दिखाता है। प्रधानमंत्री ने बताया कि अटल जी से कभी नहीं मिलने वाले युवा भारतीय पहलवान बजरंग पूनिया ने कल एशियाई खेलों में प्राप्त स्वर्ण पदक को अटल जी के प्रति समर्पित किया। प्रधानमंत्री ने कहा कि एक व्यक्ति कितनी ऊंचाई और कितनी बड़ी सफलता हासिल कर सकता है।